हेलो एवरीवन, आज है 12 नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Vodafone Idea के बारे में। दस रुपए का ये शेयर है, तकरीबन साढ़े चार से पाँच परसेंट की तेज़ी हमें यहाँ पर देखने को मिली ज़रूर है। और इसके साथ साथ Vodafone Idea के क्वार्टर टू के नतीजे भी सामने आए हैं। वीडियो में हम उसी के बारे में चर्चा भी करेंगे और ये भी डिस्कस करेंगे कि भैया फ्यूचर क्या है इस कंपनी का, मौके कहाँ पर बन रहे हैं खरीदारी के और कहाँ पर बिकवाली के बन रहे हैं, वो भी डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vodafone Idea साढ़े दस रुपये का ये शेयर है और पिछले एक महीने में अगर देखा जाए तो पिछले एक महीने में Vodafone Idea में साढ़े तीन प्रतिशत के आसपास की गिरावट भी नज़र आई है। आप देख सकते हैं कि शेयर तकरीबन ग्यारह रुपये के आसपास था, लगातार टूटा, दस रुपये के नीचे चला गया, वापस तेज़ी दिखाई, वापस ये टूट गया। कोई खास यहाँ पर मूवमेंट नहीं आया है पिछले एक महीने में, मुश्किल से एक रुपये का रेंज है। एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में Vodafone Idea में इक्कीस परसेंट का ग्रोथ है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि Vodafone Idea में अगर देखा जाए तो बारह रुपये का जो रेंज है वो एक प्रॉफिट बुकिंग का रेंज है। बड़ा रेजिस्टेंस उस लेवल के ऊपर बैठा हुआ है। जब भी शेयर वहां पर पहुंचा है नीचे की तरफ टूटा है पिछले डेढ़ साल के अंदर, और नीचे के लेवल से बाइंग भी ज़रूर आई है। रीज़न ये है बाइंग आने का कि एक चीज़ है कि सरकार नहीं चाहेगी कि शेयर ख़त्म हो जाए, बर्बाद हो जाए, कंपनी बर्बाद हो जाए, इसलिए आठ रुपए के आसपास हमेशा एक बाइंग लौटती हुई नज़र आई है। बस आठ रुपए का लेवल तब तोड़ा था जब कुमार मंगलम बिरला ने रिज़ाइन दिया था, ये कह के कि भैया आप ही संभाल लो इस कंपनी को, और इसकी वजह से इतनी गिरावट आई थी कि शेयर पाँच रुपए तक चला गया था। लेकिन बाद में दोबारा यहाँ पर रिकवरी लौटी ज़रूर, क्योंकि चांसेस ये ज़रूर है कि सरकार इसको बचाने की कोशिश ज़रूर करेगी। और एक चीज़ जो है वो हर कोई मान रहा है कि कंपनी की अगर हम बात करें, टेलीकॉम सेक्टर की बात करें तो Vodafone Idea एटलीस्ट कुछ सालों तक तो सर्वाइव कर सकता है। यहाँ पर अगर हम देखें तो लॉस तो तीन साल में बहुत ज़्यादा है। इतना ही नहीं, लार्ज कैप शेयर ज़रूर है, तकरीबन तीस हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और वॉल्यूम्स बहुत ज़्यादा है, अट्ठाईस करोड़ से भी ज़्यादा के वॉल्यूम ट्रेड सिर्फ एनएसई में है और बीएसई में भी देखें तो आठ करोड़ के आसपास के वॉल्यूम नज़र आते हैं। शेयर होल्डिंग की बात करें उससे पहले अगर हम नज़र करते हैं तो कंपनी के रिजल्ट के ऊपर, तो देखिए हर बार की तरह इस बार भी कंपनी को बड़ा नुकसान हुआ है। सात हज़ार एक सौ बत्तीस करोड़ का नुकसान Vodafone Idea को क्वार्टर टू में देखने को मिला है। हालांकि इनका जो आरपूज है वो डेफिनेटली इम्प्रूव हुआ है, एक सौ नौ का इसका आरपू देखने को मिला है। और आरपू का मतलब है एनुअल रेवेन्यू पर यूज़र, मतलब एक यूज़र से कितना रेवेन्यू आता है, तो एक सौ नौ रुपये के आसपास का रेवेन्यू आता है इनका। दूसरी और अगर हम देखें तो कोई उतना ज़्यादा आ, मतलब कह सकते हैं कि भैया इम्प्रूवमेंट नहीं आया है, क्योंकि नुकसान उतने ही है जितने होते आए हैं। सात हज़ार एक सौ बत्तीस करोड़ का इनको लॉस हुआ है। अगर हम पिछले क्वार्टर में देखें तो सात हज़ार तीन सौ उन्नीस करोड़ का था, पिछले साल सात हज़ार दो सौ अट्ठारह करोड़ का था। तो लॉस चाहे पिछले साल की बात करें, पिछले क्वार्टर की बात करें, सात हज़ार करोड़ से ज़्यादा का ही लॉस हमें देखने को मिल रहा है। तो ये तो अच्छी बात पहली चीज़ नहीं है। और सबसे बुरी बात एक और चीज़ है, वो ये है कि भैया रेवेन्यू इस बार डाउन हुए हैं, तेरह प्रतिशत तक टूटे हैं, नौ हज़ार चार सौ एक करोड़ का रेवेन्यू आया है, जबकि पिछले साल दस हज़ार सात सौ पचासी करोड़ का रेवेन्यू था। मतलब रेवेन्यू में काफ़ी हद तक गिरावट हमें देखने को मिली है, जो कि अच्छी बात बिल्कुल भी नहीं है। Vodafone Idea के बारे में अगर हम देखें तो आरपूज में ज़रूर इम्प्रूवमेंट है थोड़ा बहुत, क्योंकि इनका जो आरपूज था वो एक सौ चार रुपये का था पिछले क्वार्टर, जो एक सौ नौ रुपये का अभी हुआ है। मतलब पर यूज़र कितना पैसा स्पेंड करता है महीने Vodafone Idea के रिचार्ज वगैरह के लिए, तो पहले जो एक सौ चार रुपये था वो अब एक सौ नौ रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। Vodafone Idea को लेकर देखो एक चीज़ मैं ये भी कहूँगा कि भैया कंपनी बहुत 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 बड़े कर्जे में डूबी हुई है। यहाँ पर अगर हम इनके कर्जे की बात करें तो 1.94 लाख करोड़, एक लाख पिचानवे हजार करोड़ के आसपास का कंपनी को मतलब कर्जा है कंपनी के ऊपर, जिसमें अगर हम बात करें तो स्पेक्ट्रम पेमेंट ऑब्लिगेशन जो है वो 1.08 लाख करोड़ है। एजीआर की अगर हम बात करें तो वो 63,000 करोड़ से भी ज़्यादा की है। And due to government and डेप्ट from bank and financial institution की अगर हम बात करें तो बाईस हज़ार सात सौ सत्तर करोड़ है। तो भैया कर्जा तो बहुत है और उम्मीद अभी ये है कि शायद हो सकता है कि शायद सरकार की तरफ से टेलीकॉम सेक्टर को थोड़ी बहुत राहत मिल सकती है, और अगर ऐसा होता है तो ये एक अच्छी बात होगी और शॉर्ट टर्म के लिए उम्मीद कर सकते हैं कि Vodafone Idea सर्वाइव कर जाएगा अगर सरकार से कोई हेल्प मिलेगी तो। नहीं मिलेगी तो हालत वही होगी जो पहले भी थी, कोई इम्प्रूवमेंट नहीं होगा। According to money control user पाँच प्रतिशत लोग बेचने की बात करें, वरना हर कोई खरीदारी करने की या होल्ड करने की सलाह देता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी ओर अगर हम देखें तो आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने यहाँ पर बिकवाली करने की सलाह दी है और चार रुपए का टारगेट उन्होंने सुझाया है। दूसरी ओर कंपनी के रेवेन्यू जो इंक्रीज हो रहे थे अब वो डिक्रीज हो रहे हैं। 2021 के फाइनेंशियल ईयर में 42,000 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू थे, जो इस बार अगर हम देखें तो जून में 9,000 करोड़ रहे हैं और इवन अगर हम अभी की भी बात करें तो वो 9,000 करोड़ के आसपास के ही रेवेन्यू नज़र आए हैं। और इसी रफ्तार से अगर बढ़ते रहे तो भैया रेवेन्यू 36,000 करोड़ में सिमट जाएंगे, जो कि अच्छी बात नहीं होगी। और प्रॉफिट तो भैया कंपनी को हो ही नहीं रहा है, बल्कि कंपनी को नुकसान ही हो रहा है।
आप देखिए कंपनी का लॉसेस हर साल बढ़ रहा है और बड़े बड़े लॉसेस कंपनी कर रही है, जो कि अच्छी बात नहीं होगी इनके लिए फ्यूचर में। तो देखिए पहली चीज़ तो ये कि कंपनी को भैया पैसा कमाना पड़ेगा और कंपनी पैसा कमा नहीं पा रही है, ये एक सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है Vodafone Idea को लेकर। खरीदारी का सही मौका है ये कहना है टिकर टैप का, क्योंकि शेयर अभी भी ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नज़र यहाँ पर नहीं आ रहे हैं। Vodafone Idea की अगर मैं होल्डिंग्स की बात करूँ, शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करें तो 72.05% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है। म्यूचुअल फंड के पास 1.18% की होल्डिंग है। पिछले क्वार्टर के मुकाबले खरीदारी की है म्यूचुअल फंड ने, पहले 0.85% की होल्डिंग थी, अब 1.18% की होल्डिंग है। डोमेस्टिक वालों ने बिकवाली करी है 0.45% की होल्डिंग, अब 0.36% है। एफआईएल्स वालों ने भी यहाँ पर हल्की सी बिकवाली करी है, 4.29% की होल्डिंग अब 4.04% है। रिटेल और अदर्स जहां थे वहीं पर है, 22.36% की होल्डिंग अभी भी 22.37% के आसपास देखने को मिल रही है। तो देखो मैं यही कहूँगा अभी के लिए Vodafone Idea, देखो मैं ये नहीं कहूँगा कि कंपनी बर्बाद हो जाएगी, कंपनी डेफिनेटली कुछ सालों तक सर्वाइव ज़रूर करेगी, लेकिन सिचुएशन अभी कुछ खास अच्छी नज़र नहीं आ रही है, नतीजे खराब आ रहे हैं। बारह रुपये का जो लेवल होगा वो प्रॉफिट बुकिंग का लेवल होगा और खरीदारी का जो लेवल होगा वो आठ रुपये के आसपास का होगा। बीच के लेवल में भैया पड़ना ही नहीं है, पहली चीज़, ठीक है। तो आठ के आसपास मिले तो हाँ आप हल्की सी क्वांटिटी खरीद सकते हो यहाँ पर, लेकिन दस साढ़े दस तो भैया बहुत महंगा हो जाता है, वहाँ पर पड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर देखने को मिल सकती है आने वाले दिनों में। तो यही कहूँगा Vodafone Idea कर्जे की वजह से कंपनी काफ़ी ख़राब सिचुएशन में है और अगर सरकार से कोई इमीडिएट मदद नहीं मिलती है तो हालत और भी ज़्यादा ख़राब हो सकती है। अगर सरकार से हेल्प नहीं मिलेगी तो सब कुछ सरकार के ऊपर डिपेंड करता है कि सरकार इसको किस तरीके से हेल्प करेगी या बचाने की कोशिश करेगी। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Vodafone Idea के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.